नाभि में ऑयल डालने से फायदे कैसे हो सकते हैं, क्या लगता है आपको? Hello friends, welcome back to my channel. This is Shraddha here and you are watching HealthyBeauty. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज मैं बात करने वाली हूं कि नाभि में ऑयल डालने से कैसे फायदे हो सकते हैं। कुछ भी बोलते हैं क्या लोग? लोग बोलते हैं कि आपके अगर होठ फट रहे हों तो नाभि में ऑयल डालिए और उससे आपके होठ फटना बंद हो जाते हैं, आपके होठ मुलायम हो जाते हैं। क्या ये वाकई में सही है? आज बहुत सारे लोगों के डाउट्स होते हैं, लोगों को नहीं पता होता है कि नाभि में क्यों ऑयल डाला जाता है। तो ये चीजें आज मैं आपके साथ आपको क्लियर करने आई हूँ, आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन देने आई हूँ। आपको बताना चाहती हूँ कि नाभि क्यों इम्पोर्टेंट है और क्यों इसमें ऑयल डाला जाता है। मेरा फर्स्ट वीडियो जो यूट्यूब पे मैंने बनाया था, जो डाला था, वो था कि डिफरेंट तरीके के ऑयल्स नाभि में डालने से कौन-कौन सी परेशानियां दूर हो जाती हैं। तो उसमें बहुत सारे लोगों के डाउट्स आए थे और कई लोगों ने बोला था कि आप इसको डेमो दिखाइए, डेमो दिखा सकते हैं क्या आप कि किस तरीके से हमें ऑयल डालना चाहिए, और, और भी बहुत सारे सवाल थे। वो वीडियो मेरा काफ़ी पॉपुलर हुआ, उसके लिए थैंक यू सो मच, दिल से थैंक यू सो मच कि आप सबने उसको देखा। तो आज इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बताना चाहती हूँ कि नाभि में हम ऑयल क्यों डालते हैं, क्यों डालना जरूरी। वीडियो पूरा देखिएगा, आपको आगे मैं बताने वाली हूँ कि किस तरीके से आपको ऑयल लगाना है, इसका एक शॉर्ट डेमो भी मैं आपको आज देने वाली हूँ। जरूरी है, बहुत सारी परेशानियां जो हो होती हैं वो नाभि से, नाभि में ऑयल डालने से दूर हो जाती हैं। नाभि जो होती है इसको हमारी बॉडी का जड़ बताया गया है, ठीक है। इसीलिए इस, इस नाभि से होते हुए हजारों नसें हमारी होते हुए जाती हैं, ठीक है। मतलब कि अगर आपकी इस नाभि से हजारों नसें जा रही हैं तो अगर आप इसमें ऑयल डालेंगे तो वो पूरे आपकी बॉडी पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। अब एक एग्जाम्पल बताती हूँ आपको। एक माँ के पेट में जब बच्चा होता है तो उस वो बच्चा अपनी माँ से कैसे कनेक्ट होता है? वो नाभि से ही कनेक्ट होता है, जिसके नाभि के थ्रू ही वो सांस ले पाता है, खाना खा पाता है, और जो उसकी बॉडी को पूरे जो न्यूट्रिशंस होते हैं वो उस नाभि के थ्रू ही मिल पाते हैं। उसका ब्रेन का डेवलपमेंट भी उसी नाभि के जो न्यूट्रिशंस पहुंचते हैं उसकी वजह से होता है, पूरी बॉडी का डेवलपमेंट उसी की वजह से होता है। तो आप ये सोचिए, जब बच्चा पैदा भी नहीं हुआ, पेट से निकला भी नहीं है, तब उसको उस नाभि से इतना न्यूट्रिशंस मिल रहे हैं, तो बाद में वो नाभि में अगर हम इस डिफरेंट तरीके के ऑयल्स डालते हैं तो वो हमारी बॉडी को कितना अच्छा रिजल्ट दे सकती है, कितना अच्छा इफेक्ट पहुंचा सकती है। इसीलिए बोला जाता है कि आप nabhi mai oil डालिए। अब आपको ये डाउट क्लियर हो गया होगा कि हम लोग nabhi में डालने के लिए क्यों बोलते हैं। हम अपने चेहरे पे बहुत सारी चीजें लगाते हैं, आ, कहीं ये फेस पैक लगा रहे हैं, कहीं वो लगा रहे हैं, बट आप ये नहीं समझ पाएंगे कि आप अगर nabhi में बादाम का ऑयल डालते हैं तो भी आपकी स्किन ग्लो करने लगेगी। वो रिजल्ट्स आपको मतलब कि आपकी स्किन पे भी दिखाई देंगे। जैसे कि सरसों के तेल से आपके होठों पे होता है, आपके होठ फटना बंद हो जाते हैं। नारियल तेल का यूज करने से आपके बालों के लिए बहुत अच्छा रहता है। बादाम ऑयल जो कि मैंने आपसे कहा स्वीट आलमंड ऑयल अगर आप डालते हैं तो वो आपकी स्किन पे ग्लो लेके आता है। ऐसे बहुत सारे ऑयल्स हैं जिसको डालने से आपको मतलब जो परेशानी है बेनिफिट्स उससे मिलते हैं। वो फर्स्ट वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया है, अगर आप चाहें तो वो देख सकते हैं, लिंक में डाल दूंगी। और बाकी अगर आप कहेंगे तो मैं उस पर एक और अच्छा सा वीडियो बना पाऊंगी, बना दूंगी, क्योंकि वो फर्स्ट वीडियो था तो उतने अच्छे से मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर पाई थी। तब भी आप देखिएगा वो वीडियो और कुछ डाउट हो तो ज़रूर पूछिएगा। तो चलिए एक डेमो मैं आपको एक छोटा सा डेमो बता देती हूँ कि रात में सोने से पहले आप इसको किस तरीके से अप्लाई करिएगा, क्योंकि कई लोगों ने मुझसे ये पूछा था कि अगर हम रात में सोने से पहले डालेंगे तो हमारे कपड़े गंदे हो जाएंगे, किस तरीके से डालना चाहिए, बहुत सारे लोगों के सवाल थे। तो आज मैं आपको बताती हूँ कि किस तरीके से आप इसको अप्लाई कर सकते हैं और आपको कैसे लगाना चाहिए। आपको अगर जो भी आप ऑयल ले रहे हैं, जो भी आप लगाना है, जिस भी कारण से आप जो ऑयल ले रहे हैं उसको डेली आप अपने बेड के बगल में ही रखे रहने दीजिए और डेली आप उसको सोने से पहले nabhi में डाल लीजिए। तो चलिए देख लेते हैं, छोटा सा डेमो दिखाती हूँ आपको कि किस तरीके से इसको लगाना है।
यहाँ पे मैं प्राणवी के पेट पे डेमो दिखा रही थी, वो बहुत ज़्यादा मस्ती कर रही थी, सो सॉरी फॉर that. यहाँ पे आप जिस भी ऑयल को अपने nabhi में डालना चाहते हैं उसको रात में सोने से पहले तीन से चार ड्रॉप्स आप अपनी nabhi में डाल लीजिए और उसको डालने के बाद आप इस तरीके से अपनी उंगली से उसको कर सकते हैं और उसके बाद nabhi के आजू-बाजू हल्की सी एक सर्कुलर मोशन में मसाज कर सकते हैं। बच्चों के लिए वैसे घी बहुत अच्छा होता है, उनकी स्किन काफ़ी अच्छी होती है।
तरीके से आप इसको लगा सकते हैं। फिर भी अगर कोई डाउट हो तो प्लीज बताइएगा, कमेंट बॉक्स में आप मेंशन कर सकते हैं। तो ये था मेरा आज का वीडियो, होप करती हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा। I will see you in my next video, till then take care, bye bye.